जाहिन साथियो स्वाब था आपका अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट फो जी फाई भी तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे SSE GD Constable भरती 2018 के बारे में तो आज 9 अगस्त SSE ने फिर से एक SSE GD 2018 के लिए एक नोटिस जाला है तो इस नोटिस में देखते हैं सबसे पहले क्या है हम इस नोटिस को डॉनलोड करते हैं ये नोटिस जो है वो आज SSE ने अपडेट किया है तो क्या है अपलोडिंग ओफ रैंक ओफ कॉंस्टेवल GD in CAPF, NIA SSF and Rifleman GD in Assam Rifle Examination 2018 जो आफ के रैंक है All India वाइज जो स्लेक्टेट केंडिडेट्स हैं जिनकी जोइनिंग हुई है उनके क्या क्या रैंक है किस रैंक पर कौन है उनके जो है रैंक के हम पर SSE ने अपडेट कर दिये हैं तो सबसे पहले इस नोटिस को डॉनलोड करते हैं यह नोटिस यहाँ पर डॉनलोड हो चुका है और इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है अब पढ़ते हैं तो स्टार्टिंग से इन्होंने यहाँ पर यह दिया हुए आज ही नोटिस जारी हुआ है The Final Result of Constable GD CFFF NIA SSF Rifleman GD in Assam Rifle Examination 2018 was declared on 21-1-2021 जो final result था Constable GD 2018 का वो 21 जनवरी 2021 को declare हुआ था and 28-1-2021 तक जो हम इसका वो result देख सकते हैं and was uploaded on website of the commission जो commission की website पर upload किया गया था Now the commission has decided to upload the rank of the selected candidates who were finally recommended for appointment तो अब SSC commission है उसने decide किया है कि उनका जो rank था selected candidates का जो finally select हुए है candidates उनके क्या-क्या rank है वो यहाँ पर दरसाए गए है और second clause में यह कह रहा है candidates may check their individual rank by using their registration number and registration password and by clicking on reserve mark link on the candidate dashboard candidate जो है वो अपना ग्यक्तितव जो rank है वो अपना user registration और registered password डाल कर result marks link पर click करके जो है वो आप देख सकते हैं दोस्तों तो वहाँ पर जो आप अपना result चेक करते हैं वहाँ पर जाकर आप इसे भी देख सकते हैं तो जो एक मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूं जो candidate selected उनका जो rank है वो मैं यहाँ आपको दिखाऊंगा उनका क्या rank रहा है यह कोई candidate selected तो उनका जो rank है यह दिखाता हूं मैं आपको ठीक है यह unreserved UPC है ठीक है और यहाँ पर आप देखो final score था इनका 84.26007 और serial SL जो rank है इनका वो है 7000 इनकी साथ 1000 नमबर पर जो है वो यह अभी विराजमान है तो इनका rank जो है वो 7000 है ओके तो दोस्तों यह आप सभी के लिए बहुती बड़ी खुसकबरी है कि SSC ने यह क्यों जारी किया ठीक है SSC ने क्यों जारी किया तो यह हो सकता है कि आपकी जो second list है वो आ सकती है अगर आएगी तो जो इस महिने के जो last में जो है वो August last में जो आपकी second list जो है वो आ सकती बहुत ही ज़्यादा chances है क्योंकि यह जो rank list डाली गई SSC की तरफ से यह इसी बज़ा से डाली गई है ताकि जो आपकी second list का जो है वो कितनी vacancies बची है कुछ एक प्रावधान हो सकता है जो आपकी second list की और बहुत ही ज़्यादा यह संकेत है मैं यहाँ पर आपको मुलब सोटी नहीं दोंगा कि आएगी ही आएगी अगर आएगी तो जो वो आपकी with held के candidates के साथ जो वो second list आपकी आ सकती है तो चलिए आज की जानकारी में सिर्फ इतना ही जैहिन जै भारत बंदे मातरम